हेलो गाइस, नमस्कार। मैं आप लोग के Sk health में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम बात करेंगे ब्यूटी टिप्स के बारे में। कुछ Mugdal के फेस पैक बनाने सीखेंगे और अपने चेहरे पर अप्लाई करके अपने चेहरे के दाग धब्बे और झुर्रियाँ को ख़त्म करेंगे। दोस्तों आप मेरे इस टिप्स को जानने से पहले आप मेरे वीडियो को अंत तक देखिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। दोस्तों ये एकदम आयुर्वेदिक है। आइए जानते हैं, हम जानते हैं Mugdal के बारे में। अक्सर दाल करी बनाने के लिए इस्तेमाल की जाती है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि मूंग दाल की दाल सौंदर्य को बढ़ाने के लिए बहुत उपयोगी है। चेहरा, शरीर और बालों की सुंदरता को बढ़ाने के लिए मूंग दाल की दाल एक उपहार से कम नहीं है। यह चेहरे से लेकर हमारे बाल तक की समस्याओं को ख़त्म करने में मदद करते हैं। हम आपको बता रहे हैं Mugdal के ऐसे उपाय जिसके इस्तेमाल से आपकी खूबसूरती में और निखार आ जाएगी। आइए जानते हैं कुछ खास tips. Tips number one, dry skin वालों के लिए Mugdal एक जादुई मास्क की तरह है। बस आपके इसके लिए बस एक मुट्ठी दाल को कच्चे दूध में रात भर भिगो कर रखना है और अगले सुबह इसे बारीक पीस ले। अब इस पेस्ट को साफ चेहरे पर लगाएं और अगले 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ दे। एक बार जब यह सूख जाए तो इसे पानी से धो ले और अपने चेहरे को थपथपाएं। यह फेस पैक आपकी त्वचा को कोमल और क्लीन बनाने में मदद करेगी। अब टिप्स नंबर दो, मुहासे के लिए Mugdal उन लोगों के लिए बेहतरीन है जो चेहरे पर ब्रेकआउट मुहासे से परेशान है। इसलिए बस कुछ Mugdal को रात रात भर पानी में भिगो दे और अगली सुबह पीस कर इसका पेस्ट बना ले। अब इसमें आधा चम्मच घी मिलाए और पूरे चेहरे पर लगाए। अपने चेहरे पर धीरे धीरे से मालिश करें और इसे 10 मिनट के लिए छोड़ दे। अपने चेहरे को गुनगुने पानी से धोएं और थपथपा कर सुखाएं। प्रभावी परिणाम के लिए सप्ताह में 3 बार इस पैक का उपयोग करें। अब हम टिप्स नंबर 3 पर चलेंगे। टिप्स नंबर 3, सन टैन हटाने के लिए। इस वक्त आप पूरे समय अपने घर में ही हैं और यह सही समय है पुराने सन टैन से छुटकारा पाने का, क्योंकि इस समय आप जितनी अपनी स्किन के केयर करेंगे उतना ही फ़ायदा आपकी त्वचा को होगा। अगर आपकी त्वचा में सन टैन हो चुका है तो इससे छुटकारा पाने के लिए आप मूंग, मूंग की दाल इस्तेमाल कर सकते हैं। अब टिप्स नंबर चौथे पर चलेंगे। दोस्तों आप स्क्रीन पर ये उपयोग भी लिखा गया है, आप पढ़ के भी उपयोग कर सकते हैं। बालों के विकास के लिए जो लोग बालों की समस्या से परेशान है, जैसे जैसे बालों का रूखा होना या झड़ना, उनके लिए मूंग की दाल बेहद फायदेमंद है। इसलिए बस कुछ Mugdal उबाले और पीस ले, उसमें अंडे की अंडे की जमी, नींबू और दही के कुछ बूंदे मिलाए मिलाए और एक पेस्ट बनाए। अब इसे अपने बालों पर लगाए और 15 मिनट के लिए छोड़ दे। इससे माइल्ड शैम्पू से धो ले और अपने बालों को सुखा ले। इसे सप्ताह में दो बार उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों, आप ये चार टिप्स हैं, आप इस टिप्स का अपनाइएगा, आपका चेहरे के दाग धब्बे, पिंपल्स और झुर्रियाँ सब समाप्त हो जाएंगे और आपके बाल के अच्छा और क्लीन हो जाएगा। दोस्तों, आप लोग इस स्क्रीन पर इसको उपयोग भी बताया गया, पढ़कर भी आप यूज कर सकते हैं। और मेरा मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। Thank you दोस्तों। मैं इस पर हंड्रेड परसेंट आयुर्वेदिक बताता हूँ, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। Thank you.